दोस्तों अनबॉक्सिंग करते हैं एम आई का स्मार्ट वॉच लाइट। आपको पता है एम आई जो है वो शाओमी का एक ब्रांड है। अगर आपको एप्पल के जैसा दिखने वाला एक स्मार्ट वॉच चाहिए तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन है। कम बजट में आपको ज़्यादा फ्यूचर फ्यूचर वाला कोई स्मार्ट वॉच चाहिए तो भी ये आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, फटाफट से मैं इसे अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आप बॉक्स को देख लीजिए। यहाँ पर लिखा है एम आई वॉच लाइट, ये साइड भी M I watch lite, M I. नीचे की साइड आपको मिलता है इसके फ्यूचर। यहाँ पे देखिए उसकी detail, M I watch lite model है Redmi W T zero two, battery capacity है two hundred thirty M H, input voltage है D C five volt, input current है maximum four hundred M A, compatible with Android five and I O S ten and above, operating temperature zero zero degree Celsius to thirty five degree Celsius. यहाँ पे देखिए उसकी डिटेल, हमें मिलता है इसके साथ 1.4 इंच का कलरफुल टच स्क्रीन। तो अभी हम लोग इसे ओपन करते हैं बॉक्स को। दोस्तों यही अपना स्मार्ट वॉच और बॉक्स देख लीजिए चारों तरफ से। अभी हम हमारा स्मार्ट वॉच को बाहर निकालते हैं। तो अभी हम इसे साइड में रखते हैं। उसके साथ हमें बॉक्स के अंदर मिलता क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके साथ मिलता है हमें एक चार्जिंग पोर्ट। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एम आई लिखा हुआ है और यहाँ पे दो पॉइंट है और इसकी जो केबल है 1.5 मीटर है। तो इसे हम लोग साइड में रखते हैं। इसके साथ बॉक्स में मिलता है हमें यूज़र मैनुअल। तो ये है एम आई स्मार्ट वॉच का यूज़र मैनुअल। इसे हम लोग साइड में रखते हैं। अभी मैं आपको स्मार्ट वॉच दिखाता हूँ। दोस्तों यही है अपना स्मार्ट वॉच, जो कि देखने में एकदम एप्पल का स्मार्ट वॉच जैसा लग रहा है। और इसकी जो रबर बेल्ट है वो ब्लू कलर का है, इसकी बॉडी भी ब्लू कलर की है। ब्लैक कलर में भी आएगा ये स्मार्ट वॉच।
इसकी जो बेल्ट है वो आप चेंज करना चाहे तो भी कर सकते हैं। अगर आपका बेल्ट ख़राब हो जाए तो आप यहाँ से बटन प्रेस करके ये बेल्ट बाहर आ जाएगा और आप इसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है एम आई का ब्रांड और ये है हार्ट सेंसर और ये है चार्जिंग पोर्ट। दोस्तों इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी लग रही है और ये साइड से वॉच को देखिए, ये साइड से देखिए, ऊपर से देखिए और ये साइड से। तो अभी है ये पावर बटन है, इसे हम लोग दबाते हैं और ऑन करते हैं अपने वॉच को। तो ये वॉच अपना ऑन हो गया है। यहाँ पे देखिए एम आई है और ये घड़ी है। ऊपर का साइड आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, नीचे के साइड यहाँ पे आपको क्विक मेनू मिलेगा, यहाँ पे आपको टॉर्च मिलेगा, बैटरी कितनी चार्ज है वो आपको देखने को मिलेगा। और ये है लॉक सिस्टम। और यहाँ पे देखिए लॉक लॉक कर दिया हमने, आपको स्क्रीन को टच करेंगे तो भी कुछ नहीं होगा, आपको लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा तो आपका वॉच अनलॉक हो जाएगा। तो हमारा स्क्रीन अनलॉक हो गया। नाइट मोड मिलेगा, सेटिंग भी आपको यहाँ से मिलेगा। यहाँ से देखिए आप सेटिंग कर सकते हैं, watch face, brightness, D N D, range and walk, heart rate, auto lock, vibration, password, system setting, Bluetooth, about. ये साइड में जाते हैं, यहाँ पे आपको हार्ट रेट मिलेगा, नो स्लीप डेटा, कितना डिग्री सेल्सियस है टेम्परेचर वो आपको दिखाएगा, वेदर, कैलोरीज, म्यूज़िक सिस्टम। अभी हम इसके मेनू में जाते हैं तो मेनू में देखते हैं हमें क्या क्या मिलता है। ये है स्पॉट मोड, तो यहाँ पे आपको मिलता है outdoor running, treadmill, outdoor cycling, out indoor cycling, free style walking, trekking, trail run, pool swimming, open water, cricket. अभी बैक जाते हैं, यहाँ पे आपको मिलेगा एक्टिविटी रिकॉर्ड्स, यहाँ पे मिलेगा आपको वर्कआउट डेटा, आपने कितनी एक्सरसाइज की है, कितने स्टेप आप चले हैं, वो सब डेटा आपको यहाँ पे मिलेगा। ये है हार्ट रेट, जो कि मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। ये है स्लीप, ये है ब्रीथिंग एक्सरसाइज। यहाँ पे आपको मिलता है कंपास, यहाँ पे आपको एयर प्रेशर मिलेगा, हवा में कितना एयर प्रेशर है वो आपको यहाँ से मालूम पड़ेगा। यहाँ पे आपको मिलेगा म्यूज़िक, तो आपको म्यूज़िक सुनने का है तो आपको ब्लूटूथ से मोबाइल को कनेक्ट करना होगा। ऊपर स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पे आपको मिलेगा अलार्म, यहाँ पे मिलेगा स्टॉप वॉच, यहाँ पे मिलेगा टाइमर। यहाँ से आप वेदर के बारे में जान सकते हैं, कितना डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है वो आपको पता चलेगा। यहाँ पे है नोटिफिकेशन, ये है find phone, Bluetooth find phone है, ब्लूटूथ से कनेक्टेड। ये है टॉर्च लाइट, जैसे मैं ऑन करता हूँ तो डिस्प्ले जो है वो ज़्यादा लाइट देगी और ये मिनी टॉर्च के जैसे काम करेगी। तो हम लोग इसे ऑफ करते हैं।
यहाँ पे है हेल्प, ये है सेटिंग। यहाँ पे आपको मिलेगा watch face brightness, D N D, wrist watch, heart rate, idle alert, auto lock, vibration, password, system setting, Bluetooth, about. दोस्तों अभी मैं आपको हार्ट रेट चेक करके मैं दिखाता हूँ। तो टैप टू मेज़र, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो देखिए दोस्तों हार्ट रेट 81 BPM। यहाँ पे आप कैंसिल भी कर सकते हैं, दोबारा मेज़र करना चाहे तो दोबारा भी मेज़र कर सकते हैं। अभी हम लोग ब्रीथिंग एक्सरसाइज करके देखते हैं। तो क्लिक कर दिया मैंने, यहाँ पे लिखा हो ब्रीथिंग वन मिनट, मॉडरेट और गो। तो गो पे हम लोग क्लिक करते हैं। तो देखिए एक मिनट तक आपको लंबी लंबी सांस लेनी है और ये आपका रीडिंग चेक करेगा। तो ये चेक कर रहा है अभी। यहाँ पे लिखा हुआ है 84 heart rate, non exercise 79, training complete. दोस्तों अभी मैं आपको स्मार्ट वॉच चार्जिंग करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप पावर बैंक से भी चार्ज कर सकते हैं और मोबाइल का चार्जर से भी आप इसे चार्ज कर सकते हैं। तो आपको स्मार्ट वॉच अच्छे से यहाँ पे बिठाना पड़ेगा चार्जिंग पॉड में। तो ये स्मार्ट वॉच मैंने यहाँ पे बिठा दिया। अभी मैं पावर बैंक चालू कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारा स्मार्ट वॉच चार्जिंग होना चालू हो गया। एक बार आप फुल चार्ज करोगे तो पंद्रह दिन तक इसका चार्जिंग उतरने वाला नहीं है, डिपेंड अबाउट यूज़। दोस्तों आप स्मार्ट वॉच ख़रीदना चाहते हैं तो आप एम आई का ही स्मार्ट वॉच ख़रीदें, इसमें बहुत सारे फीचर आपको मिल जाएंगे। और अगर आप एम आई का स्मार्ट वॉच लेते हैं तो आपको अपने मोबाइल में शाओमी का एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, उससे आप स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करके बहुत सारे फीचर और भी पा सकते हैं। आप कम पैसे में ज़्यादा फीचर वाला स्मार्ट वॉच ख़रीदना चाहते हैं तो आप एम आई वॉच लाइट ख़रीद सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा स्मार्ट वॉच है, रिव्यू में मैंने आपको दिखा दिया। मैं इसकी प्राइस अभी बता देता हूँ आपको। ये घड़ी आपको मिलेगा इंडिया में तीन हज़ार पाँच सौ से चार हज़ार रुपये तक। आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, ऑफलाइन भी ख़रीद सकते हैं दुकान में जाके, तो आपको अच्छे प्राइस में आपको मिल जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी बहुत सारी अनबॉक्सिंग की वीडियो आने वाली है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को एंड करते हैं।